लोड़ जाता हूँ वापिस घर की तरफ हर रोज ठका हारा आज तक समझ नहीं आया के काम करने के लिए जीता हूँ या जीने के लिए काम करता हूँ बच्पन में सबका बार बार पूछा गया सवाल बड़े होके क्या बनना है? जवाब अब मिला फिर से बच्चा बनना है ठक गया हूँ तेरी नौकरी से ऐ जिन्दगी मुनासिब होगा मेरा हिसाब कर दे दोस्तों से बिछड कर ये हकीकत खुडी बेशक कमीने थे पर रौनक उन्हीं से थी भरी जेब से दुनिया की पहचान करवाई और खाली जेब से अपनों की जब लगे पैसे कमाने तो समझ आया कि शौक तो माबाप के पैसों से पूरे होते थे अपने पैसों से तो बस जरूरते ही पूरी हो पाती है हसने का दिल ना हो तो भी हसना पड़ता है कोई जब पूछे कैसे हो मज़े में हूं कहना पड़ता है ये जिन्दगी का ड्रामा है दोस्तों यहां हर एक को नाटक करना पड़ता है माचिस की जरूरत यहां नहीं पड़ती यहां तो आदमी आदमी से जलता है दुनिया के साइंटिस ढून रहे हैं कि मरीख पे जिन्दगी है या नहीं पर आदमी ये नहीं ढून रहा कि जिन्दगी में खुशी है या नहीं नीन्द और मौत में क्या फरक है नींद आधी मौत है और मौत मुकमल नींद है। जिन्दगी तो अपने ही तरीके से चलती है। औरों के सहारे तो जनाजे उठा करते हैं। सुबह होती है, शाम होती है, उम्र युही तमाम होती है। कोई रो कर दिल बहलाता है और कोई हस कर तर्द छुपाता है। जिन्दा इंसान पानी में डूपता है और मुर्दा तैर के दिखता है। बस ये कंडक्टर सी हो गई है जिन्दगी, सफर भी रोस का है और जाना भी कहीं नहीं। हर सवाल का जवाब मैं ढूनता रहा, और अपने कमरे में जाते ही जवाब मिल गए। चत ने कहा उची सोच रखो। पंके ने कहा ठंडे से रहो। घड़ी ने कहा हर मिनट कीमती है। शिशे ने कहा कुछ करने से पहले अपने अंदर जाक लो। खिड़की ने कहा दुनिया को देख लो। कलेंडर ने कहा अप टू डेट रहो। और दर्वाजे ने कहा अपनी मंजल को पाने के लिए पूरा जोर लगाओ। लकीरे भी बड़ी अजीव होती है। माथे पे खीन जाए तो किस्मत बना देती है। जमीन पे खीन जाए तो सरहदे बना देती है। खाल पे खीन जाए तो खून ही निकाल देती है। और रिश्टे पे खीन जाए तो दिवार बना देती है। एक रुपिया एक लाख नहीं होता, मगर फिर भी एक रुपिया एक लाख से निकल जाए, तो वो लाख भी नहीं रहता हम आप लाखों दोस्तों में से एक वही रुपिया हैं, संभाल के रखेगा, बाकी सब जूट, हवस और फरेभ है